नियोजित शिक्षक खासा नाराज है। नाराजगी के पीछे की वजह है कि बीजेपी जब विपक्ष में थे कई सारे वादे किए थे, लेकिन जैसे सत्ता में आए उसके बाद भी शिक्षा विभाग के ए सी एस के के पाठक ने लगातार कई सारे लेटर जारी कर दिए। ऐसे में नियोजित शिक्षक गुस्से में है, उम्मीद बीजेपी से, गुस्सा भी बीजेपी से। बीजेपी के एम एल सी Jeevan Kumar हमारे साथ मौजूद है, अब इनसे जानते हैं, क्योंकि शिक्षक के हित में शुरू से लड़ाई लड़ते रहे हैं और कई सारी बातों को आपने खुल कर रखा है, क्या कहेंगे जिस तरीके से के के पाठक का लेटर जारी हुआ उस पर?
जी देखिए, एक बात हम आज भी कहना चाहते हैं आपको कि हमारे जो नियोजित शिक्षक हैं वो योग्य शिक्षक हैं। लोगों में ये भ्रम है कि नियोजित शिक्षक जो हैं कम पढ़े लिखे हैं या या एग्ज़ाम पास नहीं कर सकते, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ऐसी कोई बात नहीं है। अभी टी आर ई वन में जो आप देखें, जितने भी नियोजित शिक्षकों ने एग्ज़ाम दिए पचानवे परसेंट उसमें से पास किए, और टी आर ई टू में देखा आपने हार्ड क्वेश्चन था, उसके बाद भी अस्सी परसेंट से ऊपर हमारे शिक्षक वहाँ से क्वालिफाई किए। तो ये बात तो तय हो गया ना कि हमारे शिक्षक जो नियोजित शिक्षक हैं खासकर, उसमें उन लो, उन लोगों में क्वालिफिकेशन की कमी नहीं है। एक बात हम बताना चाहते हैं कि जो पहले वाला जो हमारे जो एग्ज़ाम स्टेट का हुआ था उसमें बयालीस परसेंट मार्क्स पे उन लोगों का स्टेट में सिलेक्शन हुआ, और जो अभी जो बी पी एस सी के माध्यम से सिलेक्शन हुआ है उसमें साठ परसेंट स्टेट स्टेट में उनको क्वालिफाई किया गया था साठ में, और उसके बाद उनका सिलेक्शन हुआ और वो एग्ज़ाम दिए। तो अब तो आप जब पहली बार उनको बहाली किए थे तब उनका क्वालिफिकेशन कुछ और हो सकता है, लेकिन उन्होंने कई एग्जाम पास किया, दक्षता पास किया, बीएड किया, उसके बाद स्टेट पास किया, आपके सारे क्वालिफिकेशंस को पास करते गए और तब जाके आज उनकी आज ये पोजीशन है, वरीयता भी है। तो कई सारे सवाल ऐसे हैं जिस पर हमने माननीय मुख्यमंत्री जी को अवगत कराया है अपने पत्र पत्र के माध्यम से।
आपने पत्र भी लिख करके दे दिया शिक्षकों के सरकार में आने के बाद।
जी, मैंने नियोजित शिक्षकों के लिए अपने पत्र के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी को अवगत कराया है सरकार बनने के बाद कि ये ये बेसिक चीज़ें हैं। जैसे देखिए, उसमें एक बात मैंने मेंशन किया कि बी पी एस सी के जो बी पी एस सी के माध्यम से जो एग्ज़ाम लिया गया था नए अभ्यर्थियों के लिए, उसमें नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस नहीं था, लेकिन जो नियोजित शिक्षकों के लिए एग्जाम लिया रहा है उसमें नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस से कंप्यूटर के माध्यम से लिया रहा है, जिसका कि हमने पत्र में जिक्र किया है। तो ये जो है बी पी एस सी से डबल हार्ड एग्जाम ले रहे हैं। पहले से जो शिक्षक एक ही सब्जेक्ट को पढ़ा रहे हैं तो डिपार्टमेंटल एग्जाम में आप उनसे कुछ भी पूछिए तो वो पास करेंगे, लेकिन अन्य सब्जेक्ट में जैसे मान लीजिए मैं हिंदी का टीचर हूँ तो आप हिंदी में कुछ भी पूछिए, कितना भी हार्ड पूछिए, तो मुझे जानना भी जरूरी है ताकि मैं बच्चों को पढ़ा सकूँ। तो लेकिन आप अब फिजिक्स के बारे में पूछिएगा तो काफ़ी दिन से फिजिक्स छूट गया, अब पचपन साल मेरी उम्र हो चुकी है, साठ साल के आसपास मेरी होने वाली है, तो उस वक्त मैं थोड़ा सा जो है मुझे दिक्कत होगी। तो ये बातें, ये प्रैक्टिकल बातें हैं। जब पच्चीस साल, इक्कीस साल, तेईस साल का लड़का पास करता है तो वो सारे सब्जेक्ट को पढ़ते रहता है। अब जब पचास पचपन साल के, संतावन साल की उम्र में अब ट्रांसफ़र पॉलिसी के बारे में बताते हैं। ट्रांसफ़र जो पॉलिसी है उसमें हमारा स्पष्ट कहना है। हम सरकार, हमने पत्र के माध्यम से बताया भी है, माननीय मुख्यमंत्री को बताया भी है, और हाउस में भी इस बात की हम चर्चा करेंगे। हम बिल्कुल हम बिल्कुल चर्चा करेंगे, क्योंकि जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है उसके बारे में चर्चा करेंगे हम, क्यों नहीं करेंगे भाई।
अच्छा, अब हाउस में भी इस बात।
हमारा कोई ठीक है अधिकारी है, अधिकारी अधिकारियों के मन में है, चाहे आनंद किशोर जी हों चाहे के के पाठक हों, अधिकारियों के मन में है कि हम भाई कुर्सी पर बैठे हैं तो गुणवत्तापूर्वक शिक्षा दे दें, यहाँ पर पब्लिक के बीच में बांट दें। तो हमारा उनसे विरोध नहीं है इस मुद्दे पर। हमारे हमारे शिक्षक भी इस बात का विरोध नहीं करते हैं कि हम गुणवत्तापूर्वक शिक्षा जो है नहीं दें। तो आप, लेकिन विरोध वहाँ पर आ जाता है, थोड़ा सा रेक्टिफिकेशन की बात वहाँ आ जाती है जब आप कहते हैं कि संतावन साल की उम्र के जो शिक्षक हैं, आप तीन ऑप्शन भरिए, अंठावन साल की उम्र में तीन ऑप्शन भरिए और उसके बाद आप कहीं अन्य चले जाइए। अब उस उम्र में इस्टेब्लिशमेंट हो गया, उनका बाल बच्चे हैं, उनका सब चीज़ है, तो उस उम्र में कहीं और जाएंगे तो कितना दिक्कत होगी। तो एक तो इस्टेब्लिशमेंट का एक अपना खर्चा होता है, अब पूरी व्यवस्था बदलना उसके लिए आसान नहीं है। देखिए कम उम्र में, चालीस साल की उम्र में, पैंतालीस साल की उम्र में या कम उम्र में आदमी इस्टेब्लिशमेंट चेंज कर लेता है, लेकिन लेकिन पचपन छप्पन संतावन अंठावन की उम्र में आसान नहीं है। तो ये प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है, व्यवहारिक समस्याएं हैं, थोड़ी थोड़ी समस्याएं हैं, इसको सुधार करने की मुझे लगता है आवश्यकता है। इन बातों से मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी को अवगत कराया है, हाउस में भी अवगत कराएंगे, वहाँ भी मैंने कहा है। तो ये सारी समस्याओं का समाधान होगा। हमारे जो नियोजित शिक्षक हैं काफ़ी घबराए हुए हैं, कई बार दिन भर में आठ जिला नौ जिला से पूरे बिहार से हमको फ़ोन करते हैं, जहां मेरा कंस्टिट्यूएंसी नहीं है वहां से भी मुझे फ़ोन आता है।
जी, परीक्षा को लेकर के लेटर जारी कर दिया गया, जो शिक्षक आंदोलन करने वाले थे उनको उन पर एफ I R दर्ज करने की बातें आई। तो ऐसे में शिक्षकों की नाराजगी और बढ़ती है। आप किसी को आंदोलन करने से नहीं रोक सकते हैं। जब कभी भी बी पी एस सी के जरिए भी सप्लीमेंट्री रिजल्ट को को लेकर के मांग करें या फिर जो भी, तो एक लेटर जारी कर दिया जाता है कि आप आंदोलन नहीं कर सकते। तो ये अधिकारियों का किस तरह का मनमाना है?
देखिए आंदोलन आंदोलन जो है, आंदोलन एक अलग प्रक्रिया है, आंदोलन एक लॉ एंड ऑर्डर का चीज़ है। लेकिन जो जो हमारे पास समस्याएं आ रही हैं, मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि उन समस्याओं को मैं दूर करूंगा सरकार से वार्ता करके, और हाउस में जहां भी जैसे भी हो अपनी बातों को मैं रख के सरकार को प्रैक्टिकल प्रॉब्लम से अवगत कराऊंगा। मैं सरकार को इस बात को अवगत करना चाहता हूं माननीय मुख्यमंत्री जी को कि कहीं भी हम भी गुणवत्ता, ऐसा नहीं कि मैं गुणवत्ता गुणवत्ता से कंप्रोमाइज़ करने के मूड में हूँ या मैं नहीं चाहता हूँ, और शिक्षक भी कर रहे हैं और हर जगह शिक्षक कह रहे हैं कि हमें हमसे एग्जाम ले लीजिए, मैं एग्जाम से नहीं घबराता हूँ, मैं मेरा पढ़ाना ही काम है तो, और हम पढ़ा ही रहे हैं। लेकिन जो है, लेकिन आप ट्रांसफ़र की जो पॉलिसी जो लाए हैं उससे उनके अंदर एक घबराहट है। तो ये चीज़ को सुधार होना आवश्यक है। और निश्चित रूप से आप जान लीजिए कि ये जो ट्रांसफ़र पॉलिसी जो जो चर्चा हो रही है, इसमें थोड़ा सा सुधार के लिए हम लोग बात भी किए। मुझे लगता है कि इसमें संभावनाएं हैं और सुधार होगा।
जी
बीजेपी के लिए एक बड़ा सवाल है, बीजेपी जब विपक्ष में थे, खास तौर पर सम्राट चौधरी, विजय सिन्हा दोनों ही, तो उस समय बहुत सारे सिंपैथी भी बटोरे इन शिक्षकों को लेकर के, उनके हित की भी बातें कही। कई बार ऐसे भी बात कहे कि बीजेपी ने साफ तौर पर ऐलान भी किया कि इन शिक्षकों की वजह से ही हमारे कार्यकर्ता अपनी जान खो बैठे, जान से हाथ धो बैठे।
देखिए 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 मैं उस पर स्पष्ट करना चाहता हूँ कि नियोजित शिक्षकों का लंबे समय से मांग था कि हमको राजकर्मी का दर्जा दिया जाए।
हम्म
आप जानते हैं कि आर जे डी ने उन लोगों को धोखा दे दिया। तेजस्वी जी ने चुनाव में क्या कहा था कि अभ्यर्थियों को नौकरी देंगे बी पी एस सी के माध्यम से, इसके माध्यम से, उसके, लेकिन नौकरी तो दिया नहीं।
तो वो तो कह रहे हैं कि हम चार लाख नौकरी दिए, सारा नौकरी मेरा दिया हुआ है।
नहीं, मैंने वही मैं वही बता रहा हूँ। अब चार लाख पाँच लाख की बात करते हैं, लेकिन नौकरी दिया नहीं। और और अपने अपने साल भर के ऊपर के कार्यकाल में जब जीवन कुमार और पूरे भारतीय जनता पार्टी की पूरी ताकत लगी, पूरा आंदोलन हुआ, और तब जाके बी पी एस सी के माध्यम से मुख्यमंत्री जी भी इस बात को समझे कि नहीं ये जरूरी है। और मुख्यमंत्री जी को हम धन्यवाद देना चाहते हैं कि मुख्यमंत्री जी ने बात को समझते हुए तुरंत घोषणा किया और बी पी एस सी के माध्यम से नौकरियों का जो है हम लोगों ने आग्रह किया, आंदोलन किया, उस बात को उन्होंने समझा और तुरंत जो है हाउस में इस बात का घोषणा किया कि जितने भी नियोजित कर्मी हैं उनको राजकर्मी का दर्जा देना हम देंगे, उसके लिए एक प्लेटफॉर्म तय करेंगे, उसके लिए नियमावली बनेगी। ठीक है, जब नियमावली बनती है तो पिछले बार भी जब नियमावली शिक्षक की बनी थी तो सात बार उसमें चेंजेज हुए थे। अभी नियमावली बनी है उसमें भी मुझे लगता है कि थोड़ी सी रेक्टिफिकेशन की ज़रूरत है। लेकिन एक खुशी की बात है कि जितने भी हमारे नियोजित शिक्षक थे वो राजकर्मी का दर्जा पाएंगे। अब थोड़ी सी कुछ कमी बेसी है, इसका मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि प्रोसेस गलत है। अधिकारी हैं, कहीं उनसे व्यवहारिकता में कुछ कमी रह गई होगी तो उसको सुधार करने की हमेशा आवश्यकता रहती ही है और रहेगी, तो उसमें हम लोग कर, उसमें हम लोग करेंगे, सब मिलकर करेंगे उसको।
हमारा एक आखिरी सवाल है जीवन जी कि जो लेटर जारी हो रहा है वो इन शिक्षकों के लिए जायज़ है या नाजायज़?
मैं फिर वो बता रहा हूँ कि आक्रोश तो देखिए स्वतः एक आक्रोश पैदा हो ही जाता है जब कोई जब कोई इस तरह की बातें आती हैं। अब अब संतावन साल की उम्र में हम ही को कहेगा कि आप घर द्वार छोड़ के पूरा बाल बच्चा को छोड़ के आप चल जाइए कहीं पढ़ाने के लिए, तो थोड़ी समस्या आएगी, प्रैक्टिकल समस्या है वहाँ पे। अब हम मान लीजिए दिव्यांग है, एक बात करें तो और भी नहले पर दहला हो गया, अब कैसे पूरा सिस्टम संभालेंगे? तो कहीं प्रैक्टिकल समस्याएं तो हैं, लेकिन उसमें सुधार की आवश्यकता है। और और हमने माननीय मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में भी दिया है और हाउस में भी संज्ञान में देंगे। इसके पहले भी हम लोग संज्ञान में देते रहे हैं और
यानी कि शिक्षक के संघर्ष के लिए आपकी लड़ाई जारी है।
हम तो उनके संघर्ष के साथी हैं।
जी।
जीवन कुमार उनके एम एल सी नहीं है, जीवन कुमार शिक्षकों का संघर्ष का साथी है और हम ऐसा उनके संघर्ष में, उनके वाजिब कारणों में हम उनके साथ रहेंगे। जो उनका जेन्युइन समस्या है उनके साथ हम रहेंगे। और आप जान लीजिए कि सरकार भी उनको ऐसा नहीं, अभी जो वर्तमान सरकार है कहीं से भी ये नहीं चाहते कि हमारे जो शिक्षक हैं वो प्रताड़ित हों।
हम्म।
सरकार केवल इतना ही है कि भाई गुणवत्तापूर्वक शिक्षा जो है हम लोग बच्चों को दे सकें, ताकि समाज में ये मैसेज जाए कि नहीं भाई ये शिक्षक भी जो है, जो शिक्षक पर पहले आरोप लगता था कि बारह बजे लेट नहीं या तीन बजे भेंट नहीं, तो ये आरोप जो है अब नहीं लगेगा।
जी।
ये जान लीजिए, ये वर्तमान जो है शिक्षक हमारे जो है। और फिर मैं अंत में एक बार कहना चाहता हूँ कि हमारे सारे शिक्षक क्वालिफाइड हैं और सब पढ़ाना चाहते हैं बच्चों को, गुणवत्तापूर्वक शिक्षा देना चाहते हैं। लेकिन कुछ आम लोग जो है इस तरह का गलत अवधारणा पैदा करके जो है भ्रमित करके जो है अधिकारियों को भी भ्रमित करने का प्रयास करते हैं। और अधिकारी तो अब हर जगह जा भी रहे हैं, देख भी रहे हैं कि पढ़ाई हो रहा है, काफ़ी सुधार हुआ है और सुधार लगातार हो रहा है और होते रहेगा और निश्चित रूप से जो प्रैक्टिकल समस्याएं हैं वो दूर भी होगा।
तो देखिए कि पहले भी शिक्षकों के हित में लड़े हैं और बीजेपी तो पिछले जो ये मानसून सत्र के दौरान इन शिक्षकों के मुद्दा को लेकर के बड़ा आंदोलन भी हुआ और एक जो कार्यकर्ता थे उनकी जान भी चली गई इस आंदोलन के, वो लगातार इसको देखा भी सभी ने। लेकिन अब फिर से उन्होंने कहा है कि थोड़ी सी जो विसंगतियां हैं उसे सुधारा जाएगा। इन्होंने मुख्यमंत्री तक को लेटर जारी किया है, मुख्यमंत्री के संज्ञान में भी दिया है। उसके साथ ही जो राज्यकर्मी के दर्जा मिलने की बातें हैं तो मुख्यमंत्री के संज्ञान में गया और जो शिक्षकों के हित में होगा उसके लिए सदन में भी इस मुद्दा को उठाएंगे। तो अब देखना होगा कि बीजेपी जितना वादा किए थे वो वादा पर कितना खड़े उतरते हैं, लेकिन तत्काल जो शिक्षक है, नियोजित शिक्षक है, उनके जो आक्रोश की सीमा है वो चरम पर है। तो बने रहे कशिश के साथ पटना से अंकिता सिंह की रिपोर्ट।